पश्चिम बंगाल देश की राजनीतिक हलचल का केंद्र बना हुआ है। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनावों के बीच किसान नेता राकेश टिकैत भी आज बंगाल जा रहे हैं। वो आज कोलकाता और नंदीग्राम में महापंचायत करेंगे। राकेश टिकैत सुबह 11 बजे कोलकाता में महापंचायत में भाग लेंगे और शाम 4 बजे नंदीग्राम में जनसभा को संबोधित करेंगे। संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से bhartiya kisan union के प्रवक्ता राकेश टिकैत सहित कई किसान नेता देश के अलग अलग हिस्सों में कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों को एकजुट कर रहे हैं। बंगाल विधानसभा चुनावों से ठीक पहले राकेश टिकैत का बंगाल दौरे पर उनका कहना है कि वो बंगाल इसलिए जा रहे क्योंकि सभी नेता बंगाल ही जा रहे हैं। कहा, सभी नेता बंगाल जा रहे इसलिए हम भी जा रहे हैं। हो सकता है दिल्ली की कोई सरकार मिल जाए हमें भी। राकेश टिकैत ने आगे कहा, नेता जा रहे हैं वहां, कोई आता जाता टकरा ही जाएगा हमसे, उन्हें लेकर आएंगे यहाँ पर कि दिल्ली चलो भाई, किसान बैठा हुआ है वहां, तुम कैसे आ गए निकल के। राकेश टिकैत ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर कथित हमले को लेकर भी अपनी राय रखी और कहा कि एक तरफ लड़कियों को पढ़ाने की मुहिम चला रहे हैं, महिला दिवस मना रहे हैं, दूसरी तरफ एक महिला जो मोर्चा संभाले है उसे चोट मरवा कर हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया। आपको बता दें कि ममता बनर्जी को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है और कहा जा रहा है कि व्हीलचेयर पर ही वो अपना चुनाव प्रचार करेंगी। राकेश टिकैत ने उनके प्रति सहानुभूति जताई है। राकेश टिकैत यह भी कहते रहे कि जब बात वोट की आएगी तो वो लोगों से कहेंगे कि बीजेपी को लोग वोट ना दें। उनका कहना है कि बीजेपी ने देश को बर्बाद कर दिया है। किसानों का यह आंदोलन नवंबर 2020 से चल रहा है और अब आंदोलन को 100 से भी अधिक दिन हो गए हैं। सरकार कृषि कानूनों को वापस लेने से साफ मना कर चुकी है, लेकिन किसानों का कहना है कि जब तक तीनों कृषि कानून वापस नहीं होंगे और एमएसपी पर कोई कानून नहीं बनेगा, वो अपने घर वापस नहीं जाएंगे। बता दें कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस बार नंदीग्राम से चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, जिसके लिए उन्होंने 11 मार्च को अपना नामांकन भी दाखिल करवाया था। वहीं नंदीग्राम की सीट पर ममता बनर्जी का मुकाबला उनके पूर्व करीबी सहयोगी और अब उनके प्रतिद्वंद्वी पैच अब प्रतिद्वंद्वी शुभेंदु अधिकारी से होने जा रहा है। शुभेंदु अधिकारी ने सीट से अपना नामांकन पूरा करा लिया है। अनुमान लगाया जा रहा है कि लंबे समय से कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसान नेता पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी को सपोर्ट कर सकते हैं। फिलहाल पश्चिम बंगाल में होने वाले विधानसभा चुनाव कुल आठ चरणों में होने जा रहे हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।